नमस्कार मैं प्रदीफ हूँ आप थिंक 360 देख रहे हैं लोग सबक्स चुनाओं के नतीजों पर हम लगातार विश्लेश्ट कर रहे हैं एक एंगल ये हैं कि विधानसवा चुनाओं में सरकार बनाने वाले बीजेपी राजस्थान में क्यों एक तरीके से निपट गई 25 की 25 सीटे दो बार रिपीट करने वाली भाजपा फेल हो गई सीधे तोर पे 2013 में भाजपा की 163 विधानसवा सीटें थी 163 सीटों के पुर्जो और माहोल में विजेपी चुनाओं लड़ती हैं बाडमेर जिसे इस्तिती मौजूदा इस्तिती जैसी इस्तिती उस वक्त भी थ जैस्वन सिंग जैसोल जैसे कद्दावर नेता भागी होए चुनाओं नहीं जीत पाई वसंद्रा राजे का मेकेनिजम अब स्थिती 2018 में भाजपा की सरकार चली जाती हैं कॉंग्रेस की सरकार थी उसके बावजूद भाजपा 25 सीटें एंडिया गटबंदन को जिता देती हैं अब एक बार फिर से सरकार है दस साल बाद में सरकार जो है माहूल दस साल पहले जैसा था बाड़मेर में बगावत राजपा तो विधान सभा चुनाओं जीती हुई पार्टी क्यों लोक सभा चुनाओं में गच्चा खा गई क्या कारण रहे हैं और कहा जाता है कि तो नहीं होता लेकिन इस विधान सभा चुनाओं में जब भाजपा को पता था कि जाट पोर्ट उनके खिलाफ गया हैं भाजपा को पता था कि सरकारी वोटर्स याने की पोस्टल बैलेट में वो खारी हैं उसके बावजूद उन्होंने वो ही अंदाज रखा जो विधान स कर रखा है उनको कई सारे मंत्री पर देने फड़ेंगे अगर वो सता में आती है तो कॉंग्रेस के लिए पूरी रास्तान और शेखवाट एरिया में चीज़ें साफ हो गई विधान सभा चुनाओं में भी यहां कॉंग्रेस को खासा फाइदा हुआ था तो भाजपा उसे म चुनाओं का विश्रेशन करें कितनी विधान सभा सीटों पे भाजपा जो की 115 विधायक जिसके हैं कॉंग्रेस जिसके 68 विधायक हैं उनमें आगे रही है तो भाजपा जो है Jesuto 106 सीट पे अगर आपन देखें इस चुनाओंन को विधान सभा सीटों के नजरियर से तो 200 में से 106 पर भाजपा और कॉंग्रेस Gatvandhan करीब 90 सीटों पर बढता है छे मैने में ही भाजपा ने 8 विदानसवा सीटों पर बढता हासिल की है 2023 में Jadi Gatvandhan में सामील कॉंग्रेस समिछ अन्य पार्टियों को मिला के चौतर सीटें मिली थी और अब जो है वो 90 होगी 15 का उन्होंने आंखडा आगे ले लिया बाडमेर लोकसवाक्षेत्र की बात करें तो बाडमेर में हरीश चौदरी एक मात्र विधायक एक मात्र विधायक भाजपा के हरीश चौदरी है दो विधायक वान निर्दली और 5 सीट पे भाजपा विधानसवा चौनाव जीती थी लेकिन बाडमेर में भाजपा आठ में से एक भी विधानसवा सीट पर बढ़त नहीं बना सकी चार सीटों पे कॉंग्रिस के उमिदाराम बेनिवाल आगे रहे है और चार पे ही निर्दली रविंदर सिंग भाटी आगे रहे ह चितोडगर्ड, जालावाड, भीलवड़ा, जालोर और अजमेर सीट ये पांच लोगसवाक शित्रों की ऐसे सीट रही है ये 40 सीट है जहां भाजपा ने क्लीन स्वीप किया है जहां भाजपा क्लीन स्वीप करते हुए कॉंग्रेस से आगे रहती है गंगानगर, जैपुर ग्रामेर्ड और बास्वड़ा लोगसवा सित्र ऐसे हैं जहां कॉंग्रेस आठ में से साथ असेम्बलिक शित्रों में आगे रहती है उन्निस, 2019 के लोगसवा चुनाओं में भाजपा का 185 और कॉंग्रेस को 15 विदान स्वा सीटों पे बढ़नत मिली थी अब अगर मंत्रिय के हिसाब से बात करें जहां से विधायक बने और बाद में मंत्री बनाए गए उन लोगों की बात करें तो पांच लोग ऐसे हैं जो विधान सवा चुनाओं में जीतते हैं लेकिन उस इलाके पे भाजपा पिछट जाती हैं और कॉंग्रेस के साथ भी एक खेला है पांच मं मिना है गजंद्र सिंग्खियू सर है सुमित गोदारा है लोड करंड सर से जवाहर सिंग बेड़म है और के के विष्णोई गुडा मलानी कॉंग्रेस की और बात करें बड़े नेताओं में तो अशोग कहलोत का विधान सवाक्षेत्र सरदार पुरा कॉंग्रेस नहीं जीत पीम मोदी की राजस्थान में आठ सभाएं हुई एक रोड सो हुआ मोदी ने दो अप्रेल को कोट पुतली जैब प्रोग्रामिंड लोगसभा की सीट चूरू अजमेर लोगसभा की पुश्कर करोली बाडमेर दोसा में रोड शो किया भीनमाल और उनियारा में सभा की तो दोसा बासवाड़ा टॉंक सवाई माधपूर करोली धोलपूर बाडमेर और शूरू में भाजपा हार गई कितनी सीटे हैं पांच सीटे हार गई आठ में से जहां प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी दोरा कर रहे हैं केवल जालोर अजवेर और जैपूर ग्रामिण ही भाजपा जीत सकी और जैपूर ग्रामिण में अंतर 2000 से खासा कम है 2000 भी नहीं है अमित शाह का जो रिजिनल राय वो खासा प्रभावी राय है नरेंदर मोदी की बजाए अमित साह जहां दोरे करते हैं अमित साने हरसौली यलवर मुपालगड उदेपूर भीलवड़ा और कोटा में सभा की थी इसके अलावा सीकर जैपूर और उदेपूर में भी रोड़ शो किया था सीकर के अलावा भाजपा सारी सीटें जीत गई हैं अब अगर कांग्रेस की बात करें तो बड़े नेताओं का कोई जादू-जादा चला नहीं है जुनाओ में जहां सोनिया गांदी राहूल गांदी और प्रेंका गांदी का प्रचार रहा वो सीटें में लगबग हा रही है क्योंकि सोनिया गांदी ने जैपूर में प्रचार किया था, सभा की थी, राहुल गांदी ने बीकानेर और जोधपूर में की थी, प्रियंका गांदी ने जैपूर जालोर और दोसा में सभा की और अलवर में रोडशो किया था, किवल दोसा के अलावा कॉंग्रेस तो यह तय है कि आपका इस्थानी ये कारे करता अगर मेहनत नहीं करेगा आप चुनाव नहीं जीतेंगे भाजपा के साथ ये भाजपा ने देखा ठीक है उपर वाले मामले से माहूल बन जाएगा नहीं मना कॉंग्रेस ने देखा नीचे से काम करना पड़ेगा किया अगरीवीर को वो लाए चाहे समिदान बदलने वाला उन्होंने जुम्ला फैंका और तमाम चीजे निचले लेवल पर फ्लोट की उन्होंने 25 सीटों पे सभी 25 सीटों पे विदानसभा चुनाव की लिहाद से वोट शेर किरा है कॉंग्रेस का बड़ा है भाजपा ने पिछले बार 69 प्रतिशत था इस बार 59 प्रतिशत वोट असिल किया है 9 पंट 16 प्रतिशत कम वोट आशिल हुआ है बोजपागा कांग्रेस ने 8 पंट 22 की बढ़ोतरी की है कांग्रेस का 42 पंट 42 प्रतिशत वोट रहा है अन्य को 7 पंट 5 एक फिस्दी और नोटा को 0.84 फिस्दी वोट मिले है बार्ड मेर सीट पे तो बीजेपी को पिछले चुनाओं के मुकाबले 42 प्रतिशत कम वोट मिले 2019 की अनुपाद देखे तो गरे 30 लाख वोटों का घाठा सीधे तोर पे बीजेपी को हुआ है तो जो चुनाओ था कुल मिला के राष्टरी ये मुद्दों पे भाजबा लड़ना चाह रही थी और उमीद के मुताबिक नतीजे नहीं मिले बीजेपी की हार की कई वजहों पे हम विस्टेशन कर चुके कि अतिशा ये आत्मविश्वास केबिनेट में कद्दावर मंत्रियों का नहीं होना ऐसे नेताओं का केंपेन में नहीं होना जिनकी पूरी राजस्थान में टीम हो स्थानी ये मुद्दों पर कॉंग्रेस के आरोपों का प्रभावी तरीके से जवाब नहीं दे पाना कॉंग्रेस अपनी लड़ाई सडक पर नहीं लाने में सफल रही भाजपा सरकार की जिए का मोदी सरकार का नारा ये सारी चीज़ें जो है वो चुनाव हरा देती है विधानसवा चुनाव में जहां कांग्रेस कमतर रही थी सीधा mandate साफ mandate था कांग्रेस सलड़ जाती है भाज़पा सरकार बना लेती है उसके बावजुद छे महिने में जंता ने पूरी पलड़ दी है चीज़ें बदल दी है अंदाज बदल दी है जज़बात बदल दी है भाज़पा क्या करेगी क्या केविनेट बदलेगी भाज़पा क्या करेगी क्या मुख्यमंत्री बदलेगी तमाम बड़े सवाल हैं जिनका जवाब आना है राजस्थान में ऐसा क्या हुआ जो मत्यप्रदेश से इत्ता रेजल्ट आया साथ सा चुना हुए थे गुजरात से इतर हिमाचल से इतर पंजाब वाला इलाका जरूर भाजपा का जिता कोई गढ़ रहा नहीं लेकिन उत्तर प्रदेश का सेक्टर अलग राजस्थान ने ऐस सारी चीजें जो है कुलमला के भाजपा की हार की वज़े बनी हैं विदान सुपा शुनाओ वोट शेयर उस पे विशलेशन आपको कैसा लगा मैं कमेंट करके बताएं वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद